अंदर। सेकंड वर्ब का मतलब ये, चलो मैं आपको सीधा इंग्लिश ही बता देता हूँ मैं, इसको छोड़ो। वह किताब पढ़ना जानता है। He knows how to read book. Okay, उसे पता है कि कैसे तैरते हैं। He knows that how to swim. अब देख रहे हो, सबसे पहले हम सब्जेक्ट लगा रहे हैं, फिर हम वर्ब लगा रहे हैं, मतलब जानना। उसे पता है कि, पता को हम बोलते हैं जानना, हम ऐसे भी बोल सकते हैं वह जानता है कि कैसे तैरते हैं। तो ही, अब एस लग जाएगा, he knows that how to swim, ठीक है, या फिर he knows how to swim, both are right. मेरे पापा को पता है कि कैसे खाना बनाते हैं। My father knows how to cook food. अगला, क्या तुम्हें नहीं पता कि कैसे हिंदी लिखते हैं? क्या तुम्हें नहीं पता है कि, क्या तुम्हें नहीं पता है, आपको मालूम प्रेजेंट इंडेफिनिट है ये, क्या तुम्हें नहीं पता, do you not know, हम ऐसे भी बोलते हैं डोंट you know. क्या तुम्हें नहीं पता, do you know, do you not know that Hindi कैसे लिखते हैं, that how to write Hindi, then question mark. वह एसी चलाना नहीं जानता है। He does not know how to operate या फिर स्विच ऑन द एसी।
ठीक है? अगला, राम को पता है कि साइकिल कैसे चलाते हैं, या फिर ऐसे ही बोलते हैं, राम जानता है कि साइकिल कैसे चलाते हैं। Ram knows that how to ride cycle. अगला है, मुझे चाय बनाना नहीं आता है। I don't know how to बनाना या मेक चाय को tea. I don't know how to make tea. Next, हमें अंग्रेजी गाना गाना आता है। वी नोज़ यानी हम जानते हैं। We knows how to sing English song. Next है, मेरे छोटे भाई को कार चलानी आती है। लोकल लैंग्वेज में हम ऐसे ही बोलते हैं, बट ये ऐसा भी होता है। मेरा छोटा भाई जानता है कि कार कैसे चलाते हैं। माय छोटा यंगर, बहुत सारे लोग स्मॉल करते हैं। स्मॉल क्या होता है, साइज़ की बात होती है, बट उम्र की जब बात होती है तो उसके अंदर यंगर या फिर एल्डर, बड़े के लिए एल्डर और छोटे के लिए यंगर लगाते हैं। My younger brother knows how to drive, sorry cycle नहीं है यहाँ पर, कार है। ठीक है, तो ये था how to की क्लास। आई होप आपको समझ में आया होगा, और कमेंट में ज़रूर आप अपनी क्वेरीज लिखिए जो आपको नहीं समझ में आता है। मैं आपको और सेंटेंसेस आने वाली वीडियोस में दे दूँगा, जिससे आपको प्रॉपर नॉलेज हो जाए कि how to की क्लास को कैसे बनाया जाता है। Thank you very much.